हेलो फ्रेंड्स मैं आज पनीर और चिली की सबसी बना रही हूं थोड़ा सा डिफरेंस है नॉर्मल जबी मैं बनाती हूं से थोड़ा सा डिफरेंस मैं आज बना रही हूं इसमें मैंने लेस्टन सबसे पहले छॉप में थोड़ा जीरा दिया लेस्टन का पेश्ट दिया उसक भूनी ऐसमें थोड़ा एक्सटा आपको देना है वह अपाव भाजी नशार जिसने की देश्ट इसमे बहुत अच्छा है मैंने डाले और सबमसाले भूhने के बाद सिम्ना अब भूने चाहए उसके बाद फिर पनीर बुदन दालने पनीर को थोड़ी दिल बूरने और लास्ट में थोड़ा सा केछण आपको देना है, टेमेटो जो सौस होता है वो तोड़ा सा देदी चेंगत और आपका ये repairs Hello friends, welcome back to my channel! Friends, आज मैं अपने dining table का makeover करूंगी जब guest आते हैं आपके घर तो आप कैसी उसको organize कर सकते हो मैं अपने तरीके से आपको दिखाऊंगी अगर आपको पसंद आए तो आप लोग जरूर लाइक कीजेगा और सबस्क्राइब कीजेगा मैं अभी सोच रही हूँ कि थोड़ा सा मैं makeover करके आपको दिखाऊं कि किस तरह से मैं जब guest आते हैं तो मैं किस तरह से dining table को organize करती हूँ अभी तो फिलाल मैं हमेशा जो रहता है वो मेरा simple ही रहता है रखा हुआ बड़ जब कोई guest आते हैं डिनर पे या लंच पे तो मैं किस तरह से उसको set करती हूँ वो मैं आज आपको दिखाऊंगी तो फिलाल मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से अभी मेरा dining table है ये देखे फ्रेंड अभी मैं बिल्कुल ऐसे ही simple रखी हुई हूँ इसे रोज तो मैं ऐसे ही simple ही रखती हूँ बड़ जब मैं किसी को lunch पे या डिनर पे बुलाती हूँ तो बिल्कुल अलग तरीके से इसको organize करती हूँ तो आज मैं आपको दिखाऊंगे कि किस तरह से इसको dining table को आप organize कर सकते हैं ये देखे फ्रेंड ये है all in one इससे आप पूरी चीज़े clean कर सकते हैं जैसे टीवी cabinet होता है चिमनी होती है तो ये मैं dining table आज इससे clean करूंगे और ये बहुत ही useful है ये सारी चीजों पर आप यूज कर सकते हैं तो आज मैं इससे आपको dining table clean करके दिखाऊंगी कर दो आपको झाल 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 झाल